नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं sherbaaj series की एक और मज़ेदार comics, sherbaaj और KALI GHATI ke NARBHAKSHI। sherbaaj और KALI GHATI ke NARBHAKSHI, कथा एवं CHITRAANKAN RANA BROTHERS। गर्मियों के एक दिन वन्य जीवों की खालों का अवैध धंधा करने वाले तीन तस्कर काली घाटी के आरक्षित वन में चोरी छुपे शिकार करने पहुंचे। एक जलकुंड के किनारे खड़े विभिन्न पेड़ों पर वे ताक लगाकर शिकार की प्रतीक्षा में बैठ गए। दोपहर बाद एक बाघिन जलकुंड पर पानी पीने आई। यह सुनहरा मौका देख तस्करों के मुखिया मंगल सिंह ने उस पर गोली दागी। गोली बाघिन के दाहिने पंजे पर लगी, परंतु घायल बाघिन दूसरे तस्करों की गोलियों से बचती हुई छलांग मारकर घनी झाड़ियों में ओझल हो गई। फिर वह लंगड़ाती हुई अपनी मांद की ओर दौड़ पड़ी, जहां उसके दो बच्चे थे। लेकिन अब वह घायल होने के कारण शिकार करने में असमर्थ हो चुकी थी। एक दिन जब भूखी बाघिन लंबी घास में निढाल सी पड़ी हुई थी, गांव की कुछ स्त्रियां घास काटकर ले जाती हुई उसके पास से गुजरी। भूख से परेशान बाघिन ने उन पर हमला कर दिया। एक स्त्री को मार गिराने के पश्चात रक्त की गंध पाकर बाघिन उस स्त्री को खा गई और इस तरह वह नरभक्षिणी बन गई। उसके दोनों बच्चे भी अपनी मां के पद चिन्हों पर चलते हुए नरभक्षी हो गए। उन नरभक्षियों द्वारा बहुत से मनुष्यों की जान ले लेने पर काली घाटी और उसके आसपास के गांवों में बुरी तरह आतंक छा गया। बहुत से जाने माने शिकारियों ने उनको मारने का प्रयत्न किया, परंतु असफल रहे। अंत में काली घाटी के वन्य जीव संरक्षक मिस्टर मेहरा ने एक सुप्रसिद्ध शिकारी मेजर गरेवाल के साथ स्वयं नरभक्षियों का सफाया करने की योजना बनाई। पिछले दो वर्षों में ये नरभक्षी अड़सठ मनुष्य मार चुके हैं। ओह, तब तो इनका जल्द से जल्द सफाया होना चाहिए। लेकिन हमें इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि इन नरभक्षियों के भुलावे में कोई सामान्य बाघ न मारा जाए। निसंदेह हम ध्यान रखेंगे। फिर वन्य जीव संरक्षक मिस्टर मेहरा और मेजर गरेवाल कई दिनों तक उन नरभक्षियों का पीछा करते रहे। एक बड़े बाघ के पंजों के निशान, मगर यह नरभक्षी नहीं है। और एक दिन लंगड़ा कर चल रही है, शायद वही नरभक्षिणी है। ऐसा सुनहरा मौका फिर हाथ नहीं लगेगा। मेजर गरेवाल ने तुरंत सावधानी से बाघिन का निशाना साधते हुए अपनी बंदूक का घोड़ा दबाया, परंतु दुर्भाग्य से कारतूस नहीं चला और नरभक्षिणी ऊंची घास में प्रविष्ट हो लुप्त हो गई। हताश हो मेजर गरेवाल वापस लौटा। मुझे खेद है मिस्टर मेहरा, आज मैंने एक बहुत ही सुनहरा अवसर खो दिया। कोई बात नहीं मेजर, शिकार में कभी-कभी ऐसा हो ही जाता है। कुछ ही दिन पश्चात मेजर ने छुट्टियां समाप्त होने के कारण अपनी ड्यूटी पर वापस लौटने से पहले मिस्टर मेहरा से विदा ली। मिस्टर मेहरा, मैं आपको एक और शिकारी को बुलाने का सुझाव देता हूँ जो यह काम आसानी से निपटा देगा। जैसा आप उचित समझे मेजर, पर वह है कौन? आपने शेरबाज सिंह का नाम तो सुना ही होगा, जिसने दो वर्ष पूर्व पीपलगढ़ी के कुख्यात नरभक्षी तेंदुए को बड़ी मुस्तैदी से निहत्थे ही मार गिराया था। हाँ हाँ, उसकी तो इन दोनों बहुत चर्चा हुई थी। वास्तव में इन नरभक्षियों को मारने के लिए हमें ऐसे ही व्यक्ति की जरूरत है। वह मेरा लंगोटिया यार है, मैं अभी उससे संपर्क स्थापित करता हूँ। इससे पहले कि नरभक्षी और मनुष्यों की जान ले, उसे यहाँ आ जाना चाहिए।
अगले दिन मेजर ने शेरबाज से संपर्क स्थापित किया। मैं चाहता हूं कि तुम जल्द से जल्द काली घाटी मिस्टर मेहरा के पास पहुंचो। वहां तीन नरभक्षी बाघों ने आतंक फैला रखा है। हाँ, मैं इस संबंध में जानता हूँ मित्र, मैं इन्हीं नरभक्षियों का सफाया करने की योजना बना रहा था। मेरी शुभकामनाएं तुम्हारे साथ होंगी। धन्यवाद मित्र, उनकी भी जरूरत पड़ सकती है। अपने निवास स्थल पक्षी विहार में शेरबाज ने अपने फार्म के मैनेजर दिलावर को काली घाटी को रवाना होने से पूर्व कुछ हिदायतें दी। मैं कुछ दिनों में लौट आऊंगा दिलावर, तुम पीछे सब ध्यान रखना। ठीक है शेरबाज, मेरी ओर से शुभकामनाएं। शेरबाज काली घाटी के लिए रवाना हुआ। मैं इन सुंदर वन्य जीवों को मारना नहीं चाहता, परंतु मानव जीवन इनसे ज़्यादा मूल्यवान है। काली घाटी पहुंचकर शेरबाज वन्य जीव संरक्षण मिस्टर मेहरा से मिला और ताजे हालातों के बारे में जानकारी ली। तीन दिन पहले ढोगरी गांव में नरभक्षी एक व्यक्ति को घायल कर चुके हैं। धन्यवाद मिस्टर मेहरा, मैं अभी ढोगरी गांव जाता हूँ। ढोगरी गांव के रास्ते में, ओह, यह क्या, एक मोटरसाइकिल, कोई दुर्घटना घटी लगती है। शेरबाज जीप से उतरा और निकट ही उसे एक लड़की बेहोश पड़ी दिखाई दी। लगता है मोटरसाइकिल मोड़ पर फिसल गई है। मुझे इसे जल्द से जल्द अस्पताल पहुंचाना चाहिए, कहीं चोट गंभीर न हो। कोई गंभीर चोट नहीं, जल्दी ही होश में आ जाएगी। अस्पताल में अस्पताल के मुख्य चिकित्सक डॉक्टर शंकरन ने शेरबाज को बताया कि उस लड़की का नाम रोमा है और वह उसी अस्पताल की एक डॉक्टर है। यह युवा डॉक्टर बहुत परिश्रमी है, अवकाश के समय दूर दूर गांवों में जाकर रोगियों का मुफ्त इलाज करती है। वाह, शारीरिक और आत्मिक सौंदर्य का कितना सुंदर मेल है। फिर डॉक्टर शंकरन से विदा लेकर शेरबाज पुनः ढोगरी गांव की ओर चल पड़ा। ढोगरी गांव पहुंचकर शेरबाज वहां के प्रधान से मिला। अब उस घायल व्यक्ति का क्या हाल है? पहले से अच्छा है साहब। साहिब, उन नरभक्षियों के कारण हम लोगों का जीवन अस्त व्यस्त हो गया है। उनके भय से गांव की स्त्रियां पास की नदी से पानी नहीं ला सकती। खेतों में काम बंद हो चुका है, बच्चे स्कूल नहीं जा पाते। न जाने कब मिलेगा छुटकारा उनसे। आप लोग चिंता न करें, मैं इन नरभक्षियों को समाप्त करने की पूरी कोशिश करूंगा। साहिब, कल रात एक बाघ गांव के उत्तरी छोर की तरफ से गरजता सुनाई दिया था। और शेरबाज ग्रामवासियों को दिलासा देकर प्रधान द्वारा बताई गई दिशा में चल पड़ा। जल्दी ही उसे एक बाघ के पद चिन्ह दिखाई पड़ गए। पद चिन्ह बताते हैं कि बाघ इस दिशा में गया है। फिर उन पद चिन्हों के पीछे पीछे चलता हुआ शेरबाज घने जंगल में पहुंच गया। ओह, अजगर कितना सुंदर है। वन्य जीवन के नज़ारे देखते हुए शेरबाज आगे बढ़ता गया। कुछ दूर आगे बढ़ने पर उसे चीतलों का एक झुंड दिखाई दिया। इस जंगल में बाघों को शिकार की कोई कमी नहीं। आश्चर्य है, फिर ये बाघ नरभक्षी कैसे बन गए? तभी एक लंगूर की तेज आवाज ने उसे सतर्क कर किसी हिंसक पशु के निकट होने की चेतावनी दी। ओह, तो इसके लिए थी वह चेतावनी। शेरबाज ने सतर्क एवं सावधान होकर आसपास नजरें दौड़ाई। शीघ्र ही उसे एक पेड़ पर एक बड़ा तेंदुआ दिखाई दिया, जो नीचे किसी जानवर पर कूदने की तैयारी कर रहा था। अगले ही क्षण वह तेंदुआ नीचे खड़े एक बड़े जंगली सुअर पर कूद पड़ा। दोनों में एक रोमांचक संघर्ष शुरू हो गया, परंतु क्रूर तेंदुआ अपने तंदैले दुश्मन के सामने टिक नहीं पाया।
और जान बचाकर भाग खड़ा हुआ। थोड़ा और आगे बढ़ने पर शेरबाज को कुछ आवाज़ें सुनाई दी। पानी में छप छप की आवाज़, क्या हो सकता है? उत्सुक शेरबाज आगे बढ़ा और उसे हाथियों का एक झुंड पानी में कल्लोल करता दिखाई दिया। कितना मनोहर दृश्य है। थोड़ा और आगे बढ़ने पर शेरबाज को दो और बाघों के पद चिन्ह दिखाई दिए। पहले पद चिन्हों के साथ दो और बाघों के पद चिन्ह आ मिले हैं। इनमें से एक बाघिन है जिसका एक पंजा टूटा हुआ है। दूसरे पद चिन्ह उसके बच्चों के होंगे जो अब बड़े हो चुके हैं। शेरबाज ने निष्कर्ष निकाला, यह टूटा हुआ पंजा ही उस बाघिन के नरभक्षणी बनने का कारण हो सकता है। कुछ और आगे बढ़ने पर एक कटड़ा बाँध कर बाघों को आकर्षित करने के लिए यह जगह उपयुक्त है। अगले दिन उस चुनी हुई जगह पर एक कटड़ा बाँध शेरबाज निकट ही एक पेड़ पर छिपकर बैठ गया। कुछ घंटे बाद एक बाघ आकर कटड़े पर झपटा और उसे मार दिया। दो और बाघ कटरे को खाने आ गए। निसंदेह यह वही नरभक्षी हैं। मुझे पहले उस हल्के रंग की खाल वाली और लंगड़ाती हुई बूढ़ी बाघिन को मार गिराना चाहिए। और शेरबाज ने बूढ़ी नरभक्षणी का निशाना लिया। निशाना अचूक था, लेकिन दूसरे नरभक्षी धमाके की आवाज़ सुनकर भाग निकले और घनी झाड़ियों में लुप्त हो गए। शेरबाज ने अपनी 450 बाय 400 बोर वाली राइफल में नया कारतूस डाला। चलो, एक का काम तो तमाम हुआ, अब दूसरों को देखूँगा। मरी हुई बाघिन को गाँव ले जाया गया। शेरबाज मिस्टर मेहरा के पास पहुँचा। बहुत खूब मिस्टर शेरबाज, बाकी दोनों नरभक्षियों के लिए मैंने एक नई योजना बनाई है। नई योजना क्या है, कृपया बताएँ। हमारे देश में बाघों की संख्या कम होती जा रही है, इसलिए यह जरूरी है कि इन दोनों जवान बाघों को जान से न मारकर कैप्चर गन द्वारा बेहोश करके जिंदा पकड़ा जाए। विचार सराहनीय है। और अगले ही दिन शेरबाज कैप्चर गन लेकर बचे हुए नरभक्षियों की खोज में निकल पड़ा। एक ऐसी बंदूक जिसमें गोली की जगह दवाई से भरा इंजेक्शन होता है, जो जानवर के लगते ही उसे कुछ मिनटों में बेहोश कर देता है। घने जंगल में जब शेरबाज सतर्कता से आगे बढ़ा चला जा रहा था तो गोलियों के चलने की आवाज़ ने उसे चौंका दिया। कौन गोलियाँ चला रहा है, पता लगाना चाहिए। एक स्थान पर पहुंचकर शेरबाज तीन बंदूकधारियों को एक मारे हुए तेंदुए के पास खड़े देख आश्चर्यचकित हो उठा। इससे पहले कि कोई वन अधिकारी यहाँ पहुँचे, हमें यहाँ से निकल चलना चाहिए। आरक्षित वन में शिकारी कैसे, इन्हें कानून के हवाले करना चाहिए। शेरबाज आगे बढ़ा। इंसान की खाल का धंधा भी सही। तुम लोग कौन हो? इस तेंदुए को मारने की तुमने हिम्मत कैसे की? छोकरो, जरा बताना। मेरी बंदूक बताएगी। परंतु इससे पहले कि वे शेरबाज को निशाना बना पाते, शेरबाज ने फुर्ती के साथ अपना रिवॉल्वर निकाला और आह, यह क्या, उफ, अरे बाप रे, ये तो मुझे मारने ही जा रहे थे। इन खूनियों को कुछ सबक सिखाना चाहिए। और अगले ही क्षण उन अपराधियों के सामने शेरबाज का कठोर रूप आया। ओह, एक निकल भागा। खैर, ये दोनों उसके बारे में बताएँगे। जब शेरबाज धराशायी तस्करों को उन्हीं की रस्सियों से बांधने जा रहा था, तब सहसा उनका सरदार मौका पाकर भाग निकला।
SHERBAAJ दोनों तस्करों को मरे हुए तेंदुओं के साथ लेकर अपने पड़ाव की ओर चल पड़ा। तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।